जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. आज के सेशन में हम Exercise Zayed Talwar के बारे में जानेंगे। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। हम सभी जान रहे हैं कि भारत और यूनाइटेड अरब अमीरात की नेवी के बीच में bilateral Exercise Zayed Talwar को कंडक्ट किया जाता है और ये एक्सरसाइज इस बार 2023 में Dubai में Port Rashid पोर्ट में आपके कंडक्ट की जा रही है, जहां पर हमारी Indian Navy आपकी पहुंची हुई है। ये एक्सरसाइज 8 अगस्त से लेकर 11 अगस्त तक आपकी चलने वाली है, जिसमें भारत की तरफ से हमारे captain Ashok Rao, captain Pramod ji Thomas आपके पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो कि western naval command Mumbai Maharashtra से आते हैं। और Indian Navy अपने दो शिप्स INS Visakhapatnam और INS Trikand को लेकर Rear Admiral Vineet McCarty, जो कि Flag Officer Commanding है वेस्टर्न नेवल कमांड के, उनके नेतृत्व पे Port Rashid Dubai पर ये पहुंचे हुए हैं और दोनों देशों के बीच में ये एक्सरसाइज आपकी कंडक्ट हो रही है। एक्सरसाइज का मेन मोटो यही है कि इस विजिट के दौरान दोनों देशों के जो ऑफिसर्स हैं, सेलर्स हैं, वो एक दूसरे के साथ प्रोफेशनल इंटरेक्शन कर सकें और मैरीटाइम ऑपरेशन को हम कैसे बेहतर तरीके से कर सकते हैं इस पर जो है अपनी एक भूमिका बना सकें। हम सभी जानते हैं कि मैरीटाइम सेक्टर में सिक्योरिटी को आपका अक्षुण्ण रखना सबसे बड़ी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी रहा करती है। इसीलिए Indian Navy UAE और मेनली जो अरब कंट्रीज हैं, खाड़ी देश हैं, उनके साथ जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एक्सरसाइज क्या करती हैं। और ये जायद तलवार Exercise UAE और भारत के बीच के संबंधों को और भी आगे प्रगाढ़ करता है और कोलाबोरेशन के साथ बेस्ट प्रैक्टिसेस को डिस्कस करके उनको कंडक्ट करके दोनों देशों की नौसेनाएं आपके आगे बढ़ रही हैं। तो रीजन में हम कैसे सिक्योरिटी ला सकें और जो भी भारत और यूएई के बीच के ट्रेड्स होते हैं उनमें हम अपने शिपमेंट्स को कैसे सिक्योर कर पाएं, ये Indian Navy और यूएई नेवी का मेन एजेंडा रहा करता है। अगर हम दोनों देशों के बीच में एक्सरसाइज की बात करें तो bilateral exercise India UAE bilateral exercise conduct होती है, जिसको हम अभी क्या कहते हैं, Zayed Talwar. Desert Eagle exercise bilateral air force exercise है। एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग यूएई के बीच में हम करते हैं। एक्सरसाइज पिच ब्लैक जो कि आपकी बाइनियल एक्सरसाइज है, उसमें भी दोनों देश आपके पार्टिसिपेट करते हैं और एक्सरसाइज रेड फ्लैग में भी दोनों देश आपके रहा करते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। बायलेटरल में देखें तो आपका जायद तलवार, डेजर्ट फ्लैग और आपका डेजर्ट ईगल, ये एक्सरसाइज है। भारत और यूएई के बीच में अगर हम संबंधों की चर्चा करें तो सबसे पहले 1972 में दोनों देशों के बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशंस आपके बनना शुरू हो गए थे और फिर भारत ने अपनी एम्बेसी आपके अबू धाबी में 1973 में ओपन कर ली थी और इस प्रकार से दोनों देशों के बीच जो रिलेशंस हैं वो काफी आगे बढ़ने लगे। 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूएई के दौरे पर गए हुए थे, जहां पर दोनों देशों के बीच में bilateral रिलेशन के साथ ट्रेड और डिफेंस पर जो है स्ट्रेटेजिक आपकी चर्चा की गई। अभी हाल ही में पिछले ही मंथ हमारे नरेंद्र मोदी जब बेस्टाइल डे परेड जो कि फ्रांस में हुआ था, उसके बाद एक दिन का दौरा उन्होंने अबू धाबी यूएई का किया था, तो वहां पर काफी एग्रीमेंट्स आपके साइन किए गए, जैसे कि अब आईआईटी दिल्ली का कैंपस अबू धाबी में आपका सेटअप किया जाएगा, जिससे कि वहां के जो लोग हैं वो भी एक हायर एजुकेशन कर सकें। दूसरा कि दोनों देशों के बीच आपके जो रूपी में ट्रेड होते हैं उसको भी लेकर आपका किया गया कि जो हम दोनों देश आपके ट्रेड करेंगे वो खुद की लोकल करेंसी में करेंगे, यानी कि डॉलर पर हमारा जो डिपेंडेंसी है उसको हम पूरी तरीके से हटाएंगे। ऐसा ही आपका एक पैक्ट भारत और बांग्लादेश के बीच में हुआ है। तो इस प्रकार से इस आपके एमओयू को आईआईटी गो ग्लोबल कैंपेन कहा जा रहा है। इससे पहले this will be the second international IIT campus after IIT Madras Zanzibar Tanzania. अभी अफ्रीका में भारत के आईआईटी मद्रास अपना कैंपस खोलेगा और दूसरा आपका अबू धाबी में आईआईटी दिल्ली खोलेगा। तो दोनों का नाम आप याद रखे रहिए। रूपी बेस्ड ट्रांजैक्शन को करने के लिए दोनों देश काफी कंसर्न है और इसलिए इन्होंने इंटरनेशनलाइज किया है रूपी के ट्रेड को। भारत ने अपना रुपे कार्ड यूएई के साथ काफी अन्य देशों में उसको लीगलाइज भी करवा दिया है। साथ ही साथ यूएई और भारत के बीच में जो आपका ट्रेड होगा अब इनकी लोकल करेंसी में ही होगा। 2022 में आपको याद हो फरवरी के मंथ में comprehensive agreement economic partnership agreement CEPA agreement sign हुआ था, जहां पर दोनों देशों का मानना था कि हम आने वाले सालों में 100 बिलियन डॉलर के ट्रेड को अपने यहाँ करेंगे और जो फूड रिक्वायरमेंट होती है वहां पर 2 बिलियन यूएस डॉलर का एक फूड पार्क यूएई भारत में डेवलप करेगा। तो डेवलपमेंट का प्रोसेस काफी तेजी से चल रहा है, चाहे वो आपका एग्रीकल्चर में हो, ट्रेड में हो, आपका करेंसी में हो या फिर डिफेंस एक्सरसाइज में हो, दोनों में सभी में जो है दोनों देश आगे बढ़ रहे हैं और अपने संबंधों को एक नई ऊंचाई देते जा रहे हैं। आप सभी defence student SSB crack exam के इंटरव्यू और रिटन कोर्सेज जैसे कि NDA, CDS, MS, territorial army में जुड़कर अपनी तैयारी बेहतर करें। वॉरियर 10 कोड का यूज कर लें, जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज में मिलता जाएगा। जय हिंद and wish you all the best.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSB CrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।